परिचय रवी को संख्याएं बहुत आकरशक लगती हैं ये हर कहीं नजर आती हैं किताबों में, किर्याने की दुकान में, क्रिकेट स्कोर में, जन्म दिन, समय और तापमान में भी संख्याओं का इस्तेमाल होता है रवी को संख्याओं से जुड़े हैरान करने वाले तथ्य इकठे करना बहुत आता है आईए रवी से संख्याओं से जुड़े कुछ ऐसे ही तथ्य बाटते हैं आउ सीखें संख्याओं से जुड़े तथ्य बताना संख्याओं के मूल्यों की पहचान इकाई, दहाई, सैकडा और हजार के रूप में करना चार अंकों वाली संख्याओं को पढ़ना, लिखना और गिनना चार अंकों वाली संख्याओं की तुलना करना बढ़ते और घटते क्रम में संख्याओं को लगाना ऐसी संख्याओं की पहचान करना जो दी गई संख्याओं के पहले, बीच में और बाद में हों स्थानीय मान और मुख मान के बीच का अंतर बताना सम और विशम संख्याओं की पहचान करना संख्याओं से जुड़े तथ्य हर संख्या के साथ एक दिल्चस्प तथ्य जुड़ा होता है आईए इनके बारे में और जाने अंक एक को इकाई संख्या कहते हैं युग्म यानी पेर दो चीजों को कहते हैं दस सबसे छूटी दो अंकों वाली संख्या है निन्यानवे दो अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या है सौ को शतक या सेंचुरी भी कहते हैं सौ तीन अंकों वाली सबसे छूटी संख्या है नो सौ निन्यानवे तीन अंकों वाली सबसे बड़ी संख्या है इकाई, दहाई, सैंकड़ा, हजार चीजों की संख्या को गिनने के लिए हम इकाई का इस्तेमाल करते हैं जब चीजों की संख्या ज्यादा हो जाती है तो हम दहाईयों के समूह बनाते हैं और इन्हें एक दहाई, दो दहाई, तीन दहाई के रूप में गिनते है और अगर बहुत सारी दहाईया हो तो तो फिर हम दहाईयों के दस दस के समूह बनाते है और उन्हें सैकड़ा कहते है जब दस सैकड़े हो जाते है तो हम उन्हें एक हजार कहते है देखिए कि एकाई में सिर्फ एक अंक होता है, दहाई में दो अंक होते हैं, सैकडा में तीन अंक होते हैं और हजार में चार अंक होते हैं चार अंकों वाली संख्याओं को लिखना अगर हम 999 में एक जोड़ दें, तो हमें क्या संख्या मिलती है? नौ जमा एक बराबर दस शून्य लिखिये और एक को आगे ले जाईए फिर नौ जमा एक बराबर दस फिर लिखिये और शून्य लिखकर एक को आगे ले जाईए फिर नौ जमा एक बराबर दस बनेगा लिखिये दस हजार चार अंक की सबसे छोटी संख्या है चार अंक वाली किसी संख्या में चार स्थान होते हैं अगर दाई तरफ से शुरुवात करें तो ये हैं इकाई, दहाई, सैकडा और हजार चार अंक वाली संख्याएं अंक रेखा के ऊपर नंबर लाइन अंक रेखा वह रेखा होती है जो संख्याओं को दर्शाती है किसी अंक रेखा में बराबर विभाजन होते हैं छोटी संख्याएं, बड़ी संख्याओं के मुकाबले 0 यानी 0 के ज्यादा नस्दीक होती हैं. इस अंक रेखा पर 4000 और 2500 की स्थितिकी तुलना कीजिये. इन मेंसे कौन सी संख्या 0 यानी 0 के ज्यादा पास होगी? इन दोनों मेंसे कौन सी संख्या बड़ी है? 2500, 0 यानी 0 के ज्यादा पास होगी 4000 ज्यादा बड़ी संख्या है संख्याओं की तुलना आईए अब संख्याओं की तुलना करना सीखें 4 अंकों वाली 2 संख्याओं की तुलना करने से हम पहले 1000 वे स्थान पर अंकों की तुलना करेंगे हजारवे स्थान पर जिसका अंक बड़ा होगा वही इन दोनों में ज्यादा बड़ी होगी उदाहरण के लिए आईए 4566 और 2345 की तुल ना करें अब क्यूंकि 4 दो से बड़ा होता है इसलिए हम कह सकते हैं कि 4566 बड़ी है पर अगर हजार वाले स्थान पर दोनों संख्याओं के अंक बराबर हो तो हम सैकड़ा वाले स्थान की तुल ना करते हैं जिस संख्या में सैकड़ा वाले स्थान की संख्या बड़ी होगी वह संख्या बड़ी होगी उदाहरण के लिए आईए 7652 और 7453 की तुलना करें हजार वाले स्थान पर दोनों अंक समान है तो हम 6 और 4 की तुलना करेंगे अब क्योंकि 6 चार से बड़ा होता है तो हम कह सकते हैं कि 7652 बड़ी संख्या है बढ़ता और घटता क्रम जब हम संख्याओं की तुलना करना जान जाएंगे तो हम उन्हें बढ़ते क्रम में और घटते क्रम में रख सकते हैं बढ़ते क्रम में संख्याओं को इस तरह रखा जाता है कि सबसे पहले सबसे छोटा अंक होता है उसके बाद अगली बड़ी संख्या होती है और उसके बाद और बड़ी वाली घटे क्रम में संख्याओं को इससे उल्टे क्रम में रखा जाता है यानि शुरुवात सबसे बड़ी संख्या से होती है प्रतीक रूप में संख्याओं का बढ़ता क्रम से छोटा चिन्ह से दर्शाया जाता है उदाहरण के लिए 390 कम है 1823 से ये कम है 3005 से और ये कम है 7540 से इसी तरह घटा क्रम से बड़ा चिन्ह से दर्शाया जाता है उदाहरण के लिए 6583 बड़ा है 5678 से ये बड़ा है 2134 से ये बड़ा है 1200 से और ये बड़ा है 456 से पहले बीच में और बाद में जो संख्याएं दी गई किसी संख्या से छोटी होती है वे उससे पहले आती है जो संख्याएं दी गई किसी संख्या से बड़ी होती है वे उसके बाद में आती है जो अंक दो संख्याओं के बीच आता है उसके बारे में हम क्या कहेंगे इस दी गई संख्या के दाई तरफ वाली संख्या बड़ी और बाई तरफ वाली संख्याएं छोटी होती है चार अंक वाली संख्याएं जरा 6174 संख्या को देखें ये एक जादूई संख्या है 6, 1, 7 और 4 अंकों का इस्तेमाल करके 4 अंकों वाली सबसे बड़ी और सबसे चोटी संख्याएं बनाईए ऐसी सबसे चोटी संख्या होगी 1,467 सबसे बड़ी संख्या बनेगी 7,641 अब 1,477 को 7,641 में से घटाईए अंतर होगा 6,174 प्लेस वैल्यू यानि स्थानी मान और फेस वैल्यू यानि मुख मान इकाई, दहाई, सैकडा और हजार किसी संख्या की प्लेस वैल्यू यानि स्थानी मान हैं प्लेस वैल्यू एक ऐसी संख्या होती है जो हमें इसका मूल्य या मान निर्धारित करने में मदद करती है उदाहरण के लिए दो का अंक 2350 संख्या में 1000 वाले स्थान पर है जबकि 5023 संख्या में ये दहाई वाले स्थान पर है इसलिए 2350 में दो का मान 2000 है और 5023 में ये दो दहाईयों में है यानि 20 किसी संख्या की फेस वैल्यू स्वयम वह संख्या ही होती है पाच सो पचपन संख्या में पाच की face value यानि मुखमान हर स्थान पर पाच ही है लेकिन पाच की place value हर जगा अलग-अलग है अगर हम बाएं से दाएं चलें तो पाच सो पचपन में तीन पाच का मान पाच, पचास और पाच सो होगा सम और विशम संख्याएं जिस भी किसी संख्या में 0, 2, 4, 6 या 8 अंक होते हैं उसे सम संख्या कहते हैं उदारण के लिए 34, 56, 70, 102 ये सब ही सम संख्याएं हैं यदि किसी संख्या में 1, 3, 5, 7 या 9 अंक होते हैं तो इसे विशम संख्या कहते हैं उदारण के लिए 23, 41, 57, 89 ये सब ही विशम संख्याएं हैं सम संख्याओं को दो बराबर समूहों में बाटा जा सकता है हमने क्या चर्चा की हजार चार अंक वाली सबसे छोटी संख्या है और 9,999 ऐसी सबसे बड़ी संख्या है चार अंकों वाली दो संख्याओं की तुलना संगत स्थानों पर मौजूद अंकों के आधार पर की जा सकती है संख्याओं को बढ़ते हुए या घटते हुए क्रम में संगत स्थानों पर मौजूद अंकों की तुलना करके क्रम में लगाया जा सकता है जो संख्याओं किसी दी गई संख्या से छोटी होती है वे उससे पहले आती है किसी दी गई संख्या से बड़ी संख्याएं उसके बाद आती है किसी अंक की face value यानी मुखमान खुद वही अंक होता है किसी अंक की place value यानी स्थानी अमान इसकी स्थिती पर निर्भर करती है और यह इकाई, दहाई, सैकडा और हजार में हो सकती है